ज्ञान की सात भूमिकाएँ, संत श्री आशारामजी बापू के सत्संग-प्रवचन से। दो प्रकार के संस्कारी मनुष्य होते हैं, धार्मिक और जिज्ञासु। यह बात उन मनुष्यों की नहीं है जो केवल खाने, पीने और संतति को जन्म देने में ही अपना जीवन पूरा कर देते हैं। ऐसे लोगों को तो मनुष्य रूप में पशु ही कहा गया है। मनुष्यरूपेण मृगाश्चरंति। यह संसारी मानवों की बात है। जिन्हें धार्मिक संस्कार मिलते हैं, वे आगे चलकर जिज्ञासु हो सकते हैं। धार्मिक व्यक्ति पहले तो धर्म के कार्य करता है, स्वर्गादि पाने के लिए वह तप, दान, यज्ञ आदि करता है। आगे चलकर उसे महसूस होता है कि स्वर्ग भी तो आसक्ति पैदा करने वाला और न जाने कितने जन्मों में भटकाएगा। ऐसा विचार करके धार्मिक व्यक्ति जिज्ञासु बन जाता है। जिज्ञासु को ऐसे विचार आते हैं, मैं ऐसी वस्तु पालूं कि दोबारा दुखद गर्भवास में न पड़ूं। भोग प्रलोभनों में फंसने वाले से बड़ी ऊँची समझ का धनी होता है जिज्ञासु। वह ज्ञान की प्रथम भूमिका शुभेच्छा में प्रवेश पा लेता है। शुभेच्छा भोगेच्छाओं वासनाओं को मिटाने की, जन्म मरण से छूटने की जो आकांक्षा है वह शुभेच्छा है। इस भूमिका वाला जिज्ञासु अहंकार पोसने के लिए कर्म नहीं करता, वह व्यवहार में कुशल एवं मितभाषी होता है। प्रशंसा उसे आतिशबाजी के अनार जैसी लगती है। वह मित्रों आदि के बीच भले रहे, पर भीतर से उदासीन रहता है। उसे सब फीका फीका लगने लगता है। वह सतशास्त्रों एवं संतों की संगति की इच्छा करता है। कबीर, नानक, श्री रामकृष्ण परमहंस, वर्धमान महावीर, शुरुआत में सबकी प्रथम भूमिका आती है। वर्धमान की मां जब गुजर गई तो वर्धमान बोले, मैं जाता हूं घर से। पिता ने कहा, अभी तो मैं शोक से भी नहीं उबरा और तुझे जाना है। पिता की यह बात सुनकर वर्धमान रुक गए। कुछ समय के पश्चात पिता भी चल बसे। वर्धमान ने पुनः कहा, मैं जाता हूं। बड़े भाई ने कहा, पहले मां चली गई, अभी पिता चल दिए। जब तक मैं जीवित हूं तब तक तुम जाने की बात मत करना। भाई की यह बात सुनकर वर्धमान ने फिर छोड़कर जाने का नाम तो नहीं लिया, किंतु वे ऐसे ढंग से जीवन जीने लगे कि नहीं के बराबर। अंततः उनके भाई ने कह दिया कि घर में रहो अथवा जाओ, तुम्हें घर से कोई मतलब नहीं, तुम जा सकते हो। इस प्रकार उनके भाई ने उन्हें जाने की सम्मति दे दी। पहली भूमिका प्राप्त होने पर आदमी लाख काम छोड़कर भी ईश्वर की ओर चलेगा। यदि पहली भूमिका नहीं प्राप्त हुई तो ईश्वर को छोड़कर लाख काम करेगा। पहली भूमिका वाले की आगे की यात्रा यदि न हो और वह मर जाए तो स्वर्ग का सुख तो उसे सहज में ही मिल जाता है। प्रलोभन देने वालों के चक्कर में वह नहीं फंसता। इतना ही नहीं, स्वर्गिक सुख में भी उसकी रुचि नहीं होती। अतः किसी श्रेष्ठ कुल में उसका जन्म होता है। शुचिनाम श्रीमताम गेहे योग भ्रष्टो भी जायते अथवा योगिनामेव कुले भवति धीमतः। योग भ्रष्ट पुरुष शुद्ध आचरण करने वाले श्रीमान पुरुषों के घर में जन्म लेता है अथवा ज्ञानवान योगियों के कुल में जन्म लेता है। गीता अध्याय छह श्लोक इकतालीस बयालीस। साधु संतों के प्रति उसके हृदय में आदर भाव तो रहेगा, लेकिन कोई ढोंगी साधु उसे ठग नहीं सकेगा। मैं नौ साल का था। साधु संतों में मेरी रुचि थी। एक दिन एक बाबा घूमता घामता आया और उसने कई चमत्कार दिखाए। डंडे को पकड़कर दबाया तो पानी की धार निकल पड़ी। मेरे कुटुंबियों ने तो जय गंगे माता कहकर चरणामृत भी लिया, किंतु मुझे हुआ कि सूखे डंडे से पानी कैसे? यदि वह डंडे में से गंगा प्रकट कर सकता है तो इसको कपड़े, आटे की चिंता कैसे? मैं छोटा था, इसलिए मेरी कोई गिनती ही नहीं थी, जिससे खूब बारीकी से जाँच करने में मैं सफल हो गया। मैंने ठीक से देखा तो पता चला कि उसने जल से भीगी हुई रुई को डंडे की पोल में छुपा कर रखा था। उसे दबाने पर वह गंगा बाहर बहाता था। उसने ऐसा करके कईयों को उल्लू बनाया होगा, किंतु मेरे ऊपर उसका कोई प्रभाव नहीं पड़ा, जबकि मैं उस समय मात्र नौ वर्ष का ही था। बड़ा होने पर मुझे भाई ने, साले सालियों ने, कुटुंबियों ने, कईयों ने रोका, किंतु मैं सदगुरु के पास पहुँचे बिना नहीं रहा। यह आसुमल की प्रशंसा नहीं कर रहा हूँ, अपितु ज्ञान की भूमिका का प्रभाव बता रहा हूँ। प्रथम भूमिका वाले को अध्यात्म पथ पर आगे बढ़ने से कोई रोक नहीं सकता।
शुभेच्छा वाले जिज्ञासु को किसके आगे बैठना, कैसे बोलना, कैसे चलना आदि सत्प्रेरणा अपने आप ही मिलती है। उसे अंतः प्रेरणा होती है, उसका आचरण सुहावना होता है, दूसरों के लिए अनुकरणीय होता है, उसे भोग वासना से अरुचि पैदा होने लगती है, एकांत अच्छा लगने लगता है, जप ध्यान में आनंद आता है। भगवान क्या है, आत्मा क्या है, जगत में हमारा वास्तविक कर्तव्य क्या है, इत्यादि की जिज्ञासाएँ उसमें उत्पन्न होती है। सुविचारना, जब शुभेच्छा बढ़ती है तो दूसरी भूमिका सुविचारणा फलने लगती है। सतशास्त्रों एवं महापुरुषों का संग करके वैराग्य एवं अभ्यास से सदाचार में प्रवृत्त होना, इसका नाम सुविचारना है।